नवरात्रि के अंदर दीजिए ये प्रिय भोग माँ का। ये प्रिय भोग है और इस भोग से अपने परिवार को सुखमय कीजिए। क्या है वो भोग? देखो, कई बार क्या होता है, माँ को तो ये संसार सारा ही प्रिय है, क्योंकि माँ स्वयं ही वनस्पति है। तो इस प्रकार से आप एक बात सोचना कि जो मैं आपको भोग बना रहा हूं, जो मैं आपको बता रहा हूं, ये भोग अगर माँ को आप अपने हाथों से बनाकर अर्पण करोगे नवरात्रि पे, अग्यारी लगाकर, एक अग्यारी लगाकर भोग कैसे अर्पण करना है मैं आपको बताता हूं, पूरी विधि बताऊंगा। प्यार से आपने भोग को बनाना है और भोग को बनाते वक्त वो अंतर की भाव आपको उत्पन्न करने हैं जो पूजा के समय पर आप उत्पन्न करते हो। आपने क्या करना है, कुछ मखाने लेने हैं। अब आप कहोगे कि मखानों के बारे में तो गुरुजी हमें पता है, पता है, मुझे पता है, आपको मखानों के बारे में पता है। मखानों की खीर आपको माँ को बहुत ज्यादा प्रिय है। आपको जिस प्रकार से भगवान शिव को चावलों की खीर बहुत ज्यादा प्रिय है, ऐसी मातेश्वरी को मखानों की खीर बहुत ज्यादा प्रिय है। और नवरात्रि में अगर आप माँ को मखानों की खीर अर्पण करते हो, और ये खीर जो है व्रत में भी आप इसको ग्रहण कर सकते हो। कैसे बनानी है, किस तरीके से बनानी है, आपने कुछ मखाने लिए, उस मखानों को आपने गर्म कर लेना गैस पर, गैस पर गर्म कर लेना। जब वो थोड़े से करारे हो जाए तो बाहर निकाल देना। अब आधे मखाने लेना, उसको आपने खंडित कर देना है, तोड़ देना है। <clears throat> उसके बाद दूध, दूध लेकर दूध जो है कढ़ाई में बनाना है इसको। और जब आप बना रहे होंगे ना, तो माँ का कोई भी प्रिय जो भी आप भजन गाते हो या गाती हो, वो भजन गाते गाते बनाना है। आप बनाओगे, जब बना के उसके बाद उसमें मीठा डाल देना दूध में। जब दूध थोड़ा सा रज जाए, गाढ़ेपन में आ जाए हल्का सा, अब जो चूरा करा हुआ है वो डाल दीजिए, और जो साबुत है फिर वो डाल दीजिए। अब उसके अंदर आपको आपने डालना है केवड़ा, केवड़ा डालना है और थोड़ा सा इतना सा नाम मात्र भीमसेन कपूर। अब आप कहोगे कि गुरुजी भीमसेन कपूर भी डलता है? हाँ डलता है, ओरिजिनल होना चाहिए भीमसेन कपूर, थोड़ा सा नाम मात्र का भीमसेन कपूर डालिए। और उसके बाद जो आपने इलायची पाउडर जो भी आप डाल रहे हो, काजू बादाम, ये आपके ऊपर है। जब आप भोग लगाने की प्रक्रिया करनी है आपने, तब आप गाय का गोबर से जो उपला तैयार होता है उससे अग्यारी लगा सकते हो। अगर उससे आप अग्यारी नहीं लगा रहे तो एक धूप का गोला लीजिए, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है। कई लोग जो है मान लो जिनके पास अवेलेबल नहीं होता, तो धूप का, धूप का गोला ले लीजिए, उसको गोला को तैयार कीजिए। धूप के गोले को, धूप के गोले को तैयार कर दिया आपने। तैयार करके इतना एक गोला मिट्टी का कोई पात्र ले लेना, मिट्टी का कोई पात्र में रखकर आपने उस, जब आप मिट्टी का पात्र रख लोगे ना, उसके अंदर आपने कपूर लगाना है। कपूर लगाकर तीन इलायची लगाकर आपने प्रज्वलित कर देना है। जब प्रज्वलित कर दोगे उसके बाद दो लौंग रख देना उसके अंदर। अब मां से प्रार्थना करना, हे जगत जननी, हे मातेश्वरी, मेरे भोग को स्वीकार कीजिए। ये भोग मैं अपने परिवार की सुख और शांति और वैभव के लिए लगा रही हूँ। मेरे परिवार में अगर कोई दरिद्रता का वास हो या कर्मों में कोई दरिद्रता का वास हो तो हे जगत जननी, मैं ये जानती हूँ कि आपकी पूजा मात्र करने से, आपका नाम मात्र लेने से मेरा परिवार सुखमय हो सकता है। हे करुणा की खान, हे मातेश्वरी, मेरे भोग को स्वीकार करना। अब थोड़ा सा भोग लेना, अग्यारी पर देना, अपना नाम अपना गोत्र लेकर, अपना नाम अपना गोत्र लेकर। अब अगर आपको आपकी कुल देवी के बारे में पता है तो अपनी कुल देवी का नाम लेना मत भूलना, याद रखना। और उसके बाद आपने तीन बार उस भोग को देना है, थोड़ा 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 आपने भोग देना है। उसके बाद आपने जो महक आपके घर में उत्पन्न होएगी ना उस वक्त, वो महक आपको जब वो महक आने लग जाए तो समझ लेना आपका भोग स्वीकार है। ये जो भोग आप लगा रहे हो ना, कोई भी शक्ति खाने की भूखी नहीं होती है। आपके अंतर के भाव कैसे हैं शक्तियों के प्रति, आप किस प्रकार से ये चीज माँ की योगनियां, माँ की यक्षिणियां देखती हैं, उस दौरान आपके परिवार पर वैसी ही कृपा होती है माँ की। लेकिन जब ये भोग लगाते लगाते आपको कब माँ से प्रेम हो जाएगा ये मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन वहां प्रेम सच्चे वाला होएगा, ये मैं आपको आज बताता हूँ। क्योंकि जब आप भोग वही लगाता है, वही लगाता है जिसका अंतर में प्रेम है, जो खुद तैयार करता है। अब कोई व्यक्ति सोचे कि माँ क्या खाने आ रही है, नहीं, माँ आपके भाव की भूखी है। आपके जब भाव अंदर से निकल के सामने प्रकट होने लग जाएंगे तो वो चीज माँ को दिखाई देती है, क्योंकि माँ की भक्ति करने में, और ये दो अक्षरों का जो नाम है ना, ये कृपा रूपेण है। इस प्रकार का भोग आप लगाइए और जब भोग लगाओगे ना, उस खीर को अपने परिवार में प्रसाद के तौर पर आप उसी कटोरी में, जिस कटोरी में आप लोगे, प्रसाद के तौर पर जब आप सभी को दोगे, आपके घर के अंदर या आपके शरीर के अंदर अगर कोई भी मलिन तत्व होगा उसका भोग का सेवन नहीं कर पाएगा, उस भोग का सेवन नहीं कर पाएगा, क्योंकि मलिनता तुरंत स्तंभित हो जाती है जैसे ही आप अपने अंदर अमृत का पान करते हो। ये भोग नहीं है, स्वयं अमृत है। आपने जिस भाव से प्रकट किया है और जिस भाव से आपने इस भोग को तैयार किया है, ये अमृत बन गया है। अब जब ग्रहण करोगे और जब भी कभी भी कभी भी भोग लेना है अपने परिवार वालों को, चम्मच से उनके मुंह में नहीं डालना है, हाथ में लेना है।
हाथ में लेना है और इस प्रकार से आपने चाटना है और फिर देखना आप, ये भोग एक अमृत तुल्य आपके शरीर में, कहते हैं कि शरीर के समस्त रोगों का नाश कर देता है। तो इस प्रकार का भोग बनाइए नवरात्रि में, अष्टमी पे, चौदस पे, कभी भी माँ का ये प्रिय भोग बना सकते हो आप। कभी भी जब आप माँ की पूजा करती हो, नवरात्रि में तो आती है क्योंकि साल में चार नवरात्रि आती है, गुप्त नवरात्रि में भी आप भोग लगा सकते हो, शरदकालीन में भी, चैत्र मास के आषाढ़ के में भी, माघ में भी, तो आप चारों नवरात्रियों के अंदर भी इस भोग को बना सकती हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल को Subscribe करना, और क्या पता कोई बहन बैठी हो, मैं क्या भोग लगाऊं अपनी माँ को, ऐसे मन में इच्छा प्रकट करे, तो इस प्रकार का भोग तैयार करके लगाइए और फिर स्वीकार करो। जय माता।